हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO a11k के बारे में। तो गाइस, अभी आप लोगों ने देखा होगा रिसेंटली अभी ओप्पो की तरफ से ये डिवाइस इंडिया में लॉन्च हो चुका है। एंड अगर आप लोग जिस भी कंट्री में रहते होगे उस कंट्री में हो सकता है ये डिवाइस आप लोग को देखने को मिल जा रहा होगा, लॉन्च हो चुका होगा। एंड आज हम बात करेंगे इस डिवाइस के फ़ोन के बारे में कि किस टाइप से आप लोग अपने OPPO a11k का किस टाइप से फ़ॉन्ट वगैरह चेंज कर पाएंगे। तो गाइस, फ़ॉन्ट चेंज करने के लिए आप लोग को स्टेप्स हमें फॉलो करना पड़ेगा और उस स्टेप फॉलो करने के लिए सबसे पहले आप लोग को वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। एंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ रेड के बटन दबा के हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर भी कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं टॉपिक की। तो गाइस, सबसे पहले आप लोग को अपनी फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आप लोग को सिंपली चले जाना है अपने फ़ोन के डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस वाले ऑप्शन पे। सिंपली नीचे फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक करें। यहाँ पे आप लोग को फ़ोन साइज़ से रिलेटेड एंड आप लोग को जितने भी फ़ॉन्ट आप लोग ने डाउनलोड किया होगा वो सारी की सारी फ़ॉन्ट यहाँ पे आ जाएगी। बेसिकली आप लोग के फ़ोन में ओनली डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट रहेगी एंड कुछ फ़ॉन्ट हो सकता है आप लोग के फ़ोन में देखने को मिले, बट मेरे फ़ोन में कुछ ज़्यादा ही फ़ॉन्ट आप लोग को नज़र आएगी। इसका रीज़न ये है कि मैंने ऑलरेडी अपने फ़ोन में बहुत सारी फ़ॉन्ट यहाँ पे डाउनलोड करके रख लिया है और मैं चाहूँ तो किसी भी वक्त इन्हें अप्लाई करके रख सकता हूँ। एंड सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हम किस टाइप से इस फ़ॉन्ट को डाउनलोड किया है। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग को एक छोटी सी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा, जिसका लिंक आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। एंड सबसे पहले मैं आप लोग को एक इंपॉर्टेंट बात बता दूंगा इसकी, आप लोग को एप्लीकेशन सिर्फ थोड़ी देर के लिए ही डाउनलोड करना है, उसके बाद एप्लीकेशन को आप लोग अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। वो कैसे मैं आप लोग को बता दूँ, आप लोग को सिंपली एप्लीकेशन ओपन करना है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। जैसे आप लोग एप्लीकेशन ओपन करेंगे आप लोग को अपने फ़ोन का डाटा ऑन कर लेना है। यहाँ पे कुछ आप लोग को होम में जो है आप लोग की फ़ॉन्ट वगैरह नज़र आ जाएगी। बेसिकली इसमें आप लोग को बहुत सारी फ़ॉन्ट मिलेगी, जैसे कि आप लोग यहाँ पे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को मिल जाती है इमोजी फ़ॉन्ट मिल जाती है, कलर फ़ॉन्ट मिल जाती है, स्टाइलिश फ़ॉन्ट हो गया, लोकल फ़ॉन्ट हो गया, बहुत सारी फ़ॉन्ट आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो गाइस, आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पे फ़ॉन्ट वगैरह चेकआउट कर लीजिएगा और कौन सी फ़ॉन्ट डाउनलोड करना है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। एंड मैं आप लोग को एक फ़ॉन्ट बता दूं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं ये फ़ॉन्ट पे क्लिक किया, इसको मैं क्लिक करके सिंपली यहाँ से डाउनलोड करूँगा, कुछ ऐड आएगा, इसने कट कर दीजिएगा आप लोग। और मैंने इसे डाउनलोड करके रख लिया है। तो जैसे कि मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बता दूँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके गाइस, तो यहाँ पे एक ऐड आया, कट करता हूँ मैं इसे। जैसे ये फ़ॉन्ट है, इस पर मैंने क्लिक किया और नीचे मेरे फ़ोन में जो डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है सिंपली इसमें मैं क्लिक करके इसे डाउनलोड करूँगा। ओके फ्रेंड, अब डाउनलोड करने के बाद क्या होगा कि मेरे पास सेकंड ऑप्शन क्या आएगा, सेट का। सिंपली मैं सेट के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से भी इसे अप्लाई कर, कर सकता हूँ। एंड सबसे अच्छी बात यहाँ पे आप लोग को ये लगेगा कि भाई इनका साइज़ आप लोग देखेंगे तो लगभग सौ के बी, दो सौ के बी, बस इतना ही आप लोग को इसमें साइज़ वगैरह मिलेगा, जो काफ़ी अच्छी बात है। सिंपली आप लोग फ़ोन को डाउनलोड करें, उसे इंस्टॉल करें, उसके बाद आप लोग सेटिंग ओपन करेंगे, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस वाले ऑप्शन पे आएंगे और फ़ोन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को <clears throat> वो सारी फ़ॉन्ट देखने को मिल जाएगी जो कि हमने यहाँ पे डाउनलोड किया है। तो गाइस यहाँ पे फ़ॉन्ट आ चुकी है, सिंपली मैं इस पर क्लिक करके यहाँ पे फ़ॉन्ट वगैरह अप्लाई कर सकता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ये फ़ॉन्ट अप्लाई किया, अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मेरे पूरे फ़ोन का सेटअप चेंज हो जाता है। और देख सकते हैं आप लोग कि मैं आप लोग को दिखा दूँ <clears throat> तो यहाँ पे फ़ॉन्ट वगैरह चेंज हो चुका है मेरे फ़ोन का, काफ़ी अच्छा नज़ारा दिख रहा है। सेटिंग को मैं ओपन करके दिखाऊंगा आप लोग को। तो यहाँ पे फ़ॉन्ट वगैरह चेंज हो चुका है। तो ये सिंपली आप लोग को जितने भी फ़ॉन्ट चाहिए वहाँ से एप्लीकेशन से आप लोग डाउनलोड करें। और सिंपली करना क्या है, कुछ नहीं करना है, आप लोग को बाद में एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं, आप लोग को ऊपर डिपेंड करता है। एप्लीकेशन लिंक आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। एंड उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। Jai Mata di.